नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पिछले साल भाभी जी घर पर है फेम दीपेश भान ने दुनिया को अलविदा कहा था। दीपेश शो में मलखान का किरदार निभाया करते थे। दीपेश की मौत दिल के दौरे से हुई थी, जिसके बाद उनके फिटनेस को लेकर कई सवाल उठने लगे थे। हालांकि दीपेश की पत्नी नेहा भान की माने तो वो पूरी तरह से फिट थे। एक बातचीत के दौरान नेहा ने दीपेश और उनसे जुड़ी यादें साझा की। नेहा ने बताया कि दीपेश की मौत के बाद कैसे लोग उनके कपड़ों पर तंज कसने लगे थे। लोगों को उनका हंसना भी नामंजूर था। शुरुआत में मुझे लगता था कि लोग मेरे पीठ पीछे कभी कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन जो सोचा भी नहीं वैसा होने लगा। लोग कहने लगे कि इसने तो अभी से हंसना शुरू कर दिया, अभी से ही बाहर निकलना शुरू कर दिया, ये इस तरह के कपड़े पहनती है, इसे तो बैठकर रोना चाहिए, इसे दुख नहीं होता क्योंकि इसकी अरेंज मैरिज है। इन बातों को सुनकर पहले तो बहुत दुख होता था, लेकिन फिर मैंने इन्हें अपने तरीके से जवाब देना शुरू कर दिया। मैं और भी स्ट्रांग होती गई। दीपेश मेरे इंस्पिरेशन थे, उन्हीं को ध्यान में रखकर आगे बढ़ रही हूँ। योग और मेडिटेशन की मदद से इससे बाहर निकलने की कोशिश कर रही हूँ। दीपेश की हेल्थ को लेकर कई बातें सुनी थी जो कि पूरी तरह से गलत थी। वे वर्कआउट करते थे लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं, कभी तली हुई चीज़ें नहीं खाते, सही वक्त पर सोते थे। उस दिन निधन वाले दिन भी वे जिम नहीं गए थे, जिसे कई मीडिया रिपोर्ट्स में लिखा गया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।